Post matric का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। पोस्ट का मतलब होता है बाद में और मैट्रिक का मतलब होता है दसवीं तक की पढ़ाई जो होती है उसको मैट्रिक या मैट्रिकुलेशन कहते हैं। तो Post matric का मतलब हुआ दसवीं के बाद या दसवीं तक की पढ़ाई करने के बाद। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि उसने टेक्नोलॉजी में अपना करियर बनाने के लिए दसवीं के बाद या दसवीं तक की पढ़ाई के बाद इंजीनियरिंग कोर्स में शामिल होने का फैसला किया, तो आप कह सकते हैं he decided to join a post matric engineering course to pursue his career in technology. या अगर आप ये कहना चाहें कि कई छात्र विश्वविद्यालय में अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए दसवीं के बाद छात्रवृत्ति का विकल्प चुनते हैं, तो आप कह सकते हैं many students opt for post matric scholarships to continue their studies at university. या अगर आप ये कहना चाहें कि मेडिकल कॉलेज के लिए दसवीं के बाद प्रवेश अभी भी खुले हैं, तो आप कह सकते हैं post matric admissions for medical college are open now.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।